For MCQ as well as question भी बनेगा आगे देखेंगे। अब जो है ना एसिडिक कैरेक्टर के आपको नीट में भी, जेई में भी, बोर्ड में भी, गुजकेट में भी क्वेश्चन मिलेंगे आपको, और कोई भी बोर्ड ले लो, कोई भी एंट्रेंस ले लो, एसिडिक कैरेक्टर वाले क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं एग्जाम में। Give the increasing order, decreasing order, which one is the highest acidic, which one is the lowest acidic, या which one is the high basic, lowest basic, इस तरह कोई भी हमें क्वेश्चन बना सकते हैं। बोलो यहाँ तक क्लियर?
Yes sir.
पहले प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी किसको कहते हो तो आगे पढ़ लिया हमने, primary alcohol, secondary alcohol, tertiary alcohol, हमने फर्स्ट लेक्चर में पढ़ लिया पूरा पोर्शन, वो तो आपको पता ही है, ठीक है। अब यहां से की पॉइंट पे आ जाता हूं सीधा जो आपको लिखना है बेटा। यहां पे देखो, acidic character of alcohol is due to polar nature of OH bond. Polar nature होता है, इसमें से H plus release होगा, H plus release हुआ तो एसिडिक कैरेक्टर मिल गया, सिंपल। आपको पता है ना ब्रॉन्स्टेड लोरी कॉन्सेप्ट है और वो सारे अपने 10th standard के बेसिक कॉन्सेप्ट है, ठीक है। Next point, in electron releasing group increase electron density on a oxygen tends to the decreasing polarity of OH bond, this decrease the strength of acidic character. मतलब क्या बताया कि नॉर्मली जैसे आपके पास ये है, आपके एग्जाम्पल के तौर पर ROH, ये H जो है यहां से रिलीज हो रहा है और बन रहा है RO minus. सुनना मेरी बात, यहां पर जो अल्काइल ग्रुप आ गया, कौन सा ग्रुप, मतलब electron releasing group, electron releasing group आ गया, तो यहां से इसकी ये जो डेल्टा नेगेटिव बनने वाला था ना, इसके ऊपर डेल्टा नेगेटिव होता है, ये डेल्टा पॉजिटिव, ये इलेक्ट्रॉन इसको दे रहा है, तो इसकी जो पोलैरिटी है वो कम होगी।
Positive होता है।
बात समझ में आ रही है? तो इसकी इफेक्ट यहां पे आएगी, तो ये H plus easily क्या होगा, रिलीज नहीं होगा।
यस, नहीं कर पाएगा।
बात समझ में आ रही है? ऑलरेडी माइनस था और यहां से ऑल इलेक्ट्रॉन आ रहे, तो इसकी अनस्टेबिलिटी होगी।
आ गए।
क्या होगी?
अनस्टेबल।
और अनस्टेबिलिटी होती है तो जो H plus चला गया उसको वापस बुला देता है, पिया वापस आ जा, मेरी स्टेबिलिटी कम हो गई है।
कम हो गई है।
तो H plus solution में से वापस आया, तो आप सोचो लॉजिकली कि एसिडिक कैरेक्टर क्या हुआ, कम हो गया ना, सॉल्यूशन में से H plus वापस आया, तो in short electron releasing group आ रहे हैं तो एसिडिक कैरेक्टर कम होगा।
कम हो गया। वापस आया। डिक्रीज हो गया।
वेरी गुड, ठीक है। तो ये पॉइंट यहां पे मेंशन है, and acidic strength of alcohol decreasing. तो ये कह सकते हैं कि प्राइमरी, ये ऑर्डर दिया हमें, क्या दिया है, ये खाली ऐसे नहीं दिया है, ये ऑर्डर है किसका, एसिडिक कैरेक्टर का, कि सबसे ज्यादा एसिडिक कैरेक्टर किसका होगा, प्राइमरी अल्कोहल का। वाई, आपको क्वेश्चन होना चाहिए, बताओ क्यों, आपको पूछ रहा हूं क्यों प्राइमरी अल्कोहल का एसिडिक कैरेक्टर ज्यादा होगा।
इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप
ठीक है, देखते हैं। देखो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप एक अल्काइल ग्रुप, यहाँ पे कितने सेकेंडरी में, टर्सरी में कितने, 3 है।
दो है।
तो अभी पढ़ लिया हमने, क्या पॉइंट पढ़ा कि इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप जितने बढ़ते जाएंगे इतनी उसकी पोलैरिटी कम, स्टेबिलिटी कम, स्टेबिलिटी कम, तो एसिडिक कैरेक्टर कम, that's point.
जाएंगे कम एसिडिक, कम हो
तो प्राइमरी अल्कोहल की एसिडिक कैरेक्टर ज़्यादा होगी कंपेयर टू सेकेंडरी, सेकेंडरी की ज़्यादा होगी कंपेयर टू टर्सरी।
ज़्यादा होगा।
रीज़न भी पता होना चाहिए ये वाला पॉइंट, क्योंकि हमें स्टेटमेंट टाइप के क्वेश्चन में डाल सकते हैं। तो ये भी पूरा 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 लिखना है यहाँ से, मैंने इसलिए आईएमपी लिख लिया पहले ही पॉइंट, यहाँ से क्वेश्चन बहुत सारे नंबर ऑफ बनते हैं बेटा। तो वापस से एक acidic character of alcohol due to the polar nature of OH bond, उसकी पोलैरिटी, इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप बढ़ेंगे तो tendency of oxygen tendency to decreasing the OH bond decreasing, तो इसकी वजह से उसका प्रॉपर्टी भी डिक्रीज होगी। बोलो इतना क्लियर?
यस।
ये सब कुछ आपको लिखना है जैसे मैंने बता दिया बेटा। चलो आगे बढ़ते हैं। अब next point, alcohol weaker acid than water. फिर भी alcohol are how are weaker acid than water, this can be illustrate by the reaction. कि बेस है, वाटर है, तो ROH conjugated acid conjugated base है, बस वही बात बस समझाइए, nothing question. This reaction so the water is better proton donor than alcohol, तो behave reaction we not that alkoxide ion better protonate acceptor. मतलब यही बात है कि यहाँ पे इजीली वो H+ donate कर देता है अल्कोहल के कंपैरिजन में, बस वही बात है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है एसिडिटी ऑफ फिनॉल, यहां से पता क्या चला इसमें से आपको बताइए मुझे। यहां से कोई क्वेश्चन तो बनेगा नहीं, लेकिन एमसीक्यू में आएगा ऑर्डर में। वाटर एंड अल्कोहल में से एसिडिक प्रॉपर्टी किसकी ज्यादा?
वाटर की
हाँ, राइट आंसर। क्यों? वही पॉइंट यहां पे मेंशन किया है जो आपके ध्यान में रखना है वापस से, कि alcohol however weaker acid than water. अरे भाई क्यों वीकर है? समझ लो अल्कोहल में से H+ चला गया, ये वाटर है, तो वाटर H+ donate करता है और इसको कॉन्जुगेटेड एसिड बनाता है, कॉन्जुगेटेड बेस बन जाता है।
वाटर है।
बात समझे यहाँ पे? तो this reaction so the water is a better proton donor than a alcohol, बस यही रीजन है।
alcohol
अब यहां पर याद रखना, ये हमारा 3 मार्क्स का क्वेश्चन बनेगा, acidity of phenol, acidity of, ये पूरा क्वेश्चन है, describe about acidic property of phenol, ये पूरा 3 मार्क्स का क्वेश्चन है। उसके बाद इसी के ऊपर से मोस्ट मोस्ट आईएमपी एमसीक्यू बनेंगे, जो अभी तक जितना पढ़ा एसिडिक कैरेक्टर का, फिनॉल, अल्कोहल, वाटर तीनों को मिलाएंगे और उसमें साथ में मिलाएंगे इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप, इलेक्ट्रॉन यानी कि जो है रिलीजिंग ग्रुप और विड्रॉइंग ग्रुप, ठीक है। ये सब मिला के फिर प्रॉपर्टी बनानी है, किसका एसिडिक कैरेक्टर ज्यादा, किसका एसिडिक कैरेक्टर कम होगा। बोलो क्लियर एकदम? तो अब ये नेक्स्ट हम देखेंगे।
तो यहां से बेटा हमें एसिडिटी ऑफ फिनोल के बारे में देख रहे हैं, एसिडिटी ऑफ फिनोल देख लेते हैं। अब एसिडिटी ऑफ फिनोल की बात करते हैं तो यहाँ पे कंपैरिजन करनी है। देखो अल्कोहल में से जब भी निकलता है तो अल्कोक्साइड आयन बनता है, यहाँ फिनोक्साइड आयन बनता है। क्या बनता है?
Alkoxide
वहां फिनोक्साइड, ठीक है। अब ये दोनों में से स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा होगी, अब सोच के बताओ मुझे। तो आप तुरंत कहोगे सर फिनोक्साइड आयन की। क्यों? क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन जो है ना इस तरह पूरे स्ट्रक्चर में घूमते रहते हैं। क्या करते हैं? घूमते रहते हैं। बोलो समझ में आया? तो ये फर्स्ट रीजन हो गया कि इस रीजन की वजह से फिनॉल का, ये मेन रीजन इसका, ठीक है। तो आपको एग्जाम में जब पूछते हैं ना तो क्या लिखना है, ये सब नहीं लिखना, ऊपर का पार्ट सीधा यहाँ पे आ जाना है। क्लियर? यहाँ से पूरा मैं आपको फिर हाईलाइट भी करवा लूंगा ये पूरे क्वेश्चन में कहाँ से लिखना है, कैसे लिखना है। पहले अपने जनरली में खाली आपको समझा देता हूँ। तो ये जो है ना, ये इलेक्ट्रॉन पूरे स्ट्रक्चर में घूमता रहता है और इसकी वजह से स्टेबिलिटी इंक्रीज हो जाती है। और स्टेबिलिटी इंक्रीज हो गई तो हम कह सकते हैं कि अल्कोहल की कंपैरिजन में फिनॉल की एसिडिक कैरेक्टर ज़्यादा होती है। क्लियर एकदम? दूसरा रीजन ये है कि ये जो बॉन्ड यहाँ से एसोसिएटेड है उसका sp2 hybridisation है, बॉन्ड लेंथ कम हो जाती है। बॉन्ड लेंथ कम हो जाती है तो इसकी वजह से क्या होगा, उसका स्टेबिलिटी और इंक्रीज हो जाएगी। This is also point. Clear एकदम? तो ये मेन मेन पॉइंट आपको बताए। अब लाइन टू लाइन हम जा रहे हैं ताकि एग्जाम में कैसे लिखोगे, क्या लिखोगे वो भी समझ में आ जाए आपको। पॉइंट यहां से स्टार्ट होता है, ठीक है। ये दोनों रिएक्शन आपको लिखनी है बेटा, this one पहले ये लिख लेना है। Point number 1, due to the higher electronegativity of sp2 hybridized carbon phenol, electron density decrease on oxygen. This increase of polarity OH bond and result increasing ionization of phenol than of a alcohol. ये पूरा पॉइंट दे दिया हमें कि भाई फिनॉल का जो है पोलैरिटी स्टेबल होगी, क्यों होगी, वो सारा पॉइंट जो समझा दिया वही लिखा, तो ये पॉइंट नंबर 1 बन गया बेटा हमारा। पॉइंट नंबर 2 सीधा यहाँ से ये यहाँ पर आ जाना है कि फिनॉक्साइड आयन की स्टेबिलिटी ज़्यादा होती है। क्यों ज़्यादा होती है? Because of उसमें रेजोनेंस। शॉर्ट में ही लिखना है आपको, लंबा चौड़ा नहीं लिखना है। Resonance structure has charge separation due to which is a phenol molecule less stable than a phenoxide ion. कि ये जो है यहाँ कोई रेजोनेंस बनता नहीं है अल्कोक्साइड में।
नहीं है।
जब फिनॉक्साइड में रेजोनेंस बनता है वो रेजोनेंस आपको ड्रॉ कर लेने हैं, और रेजोनेंस की वजह से उसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाती है, और बढ़ जाने की वजह से phenol is a more acidic character property compare to alcohol. तो यहाँ पे क्वेश्चन फिनिश।
ठीक है, ये इतना पॉइंट यहां से और ये पॉइंट और ये जोड़ा ड्रॉ कर लेना। तो आपको क्वेश्चन होगा सर ये क्या है, तो ये पोर्शन है कि जब इसमें मेटा पोजीशन वाला ग्रुप जुड़ता है तब, और पैरा मतलब सॉरी मेटा नहीं, यानी कि इसमें इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप जुड़े तब क्या होगा, एंड विड्रॉइंग ग्रुप जुड़ेगा तब क्या होगा।
ऑर्थो।
तो अभी आपने पढ़ लिया हमने कि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप आएगा तो क्या होगा, एसिडिक प्रॉपर्टी इंक्रीज होगी।
हाँ, इंक्रीज इंक्रीज होगी।
क्या होगी? विड्रॉइंग बोला मैंने, डोनेटिंग नहीं।
इंक्रीज।
ठीक है, विड्रॉइंग का मतलब ये, जैसे ये आपका सोचो फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ घूम रहा है, यहाँ ऑक्सीजन है, यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल NO2 group आ गया। कौन सा ग्रुप आ गया?
NO2।
Nitro group. तो nitro group electron withdrawing group है, तो ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ पुल करेगा।
हाँ, कूल करेगा।
तो स्टेप देखो, एक तो रेजोनेंस तो स्टेबल कर रहा था, साथ में NO2 भी खींच रहा है क्योंकि उसको चाहिए, और ये इसको चाहिए कि हाँ भाई तू आई मत, ताकि वो H+ घूमे, और जितना घूमेगा इतनी एसिडिक प्रॉपर्टी ज्यादा होगी।
चाहिए। ज़्यादा हो जाएगी।
बात समझ में आ रही है? तो यहां पर विड्रॉइंग ग्रुप आता है,
हाँ, तो एसिडिक स्ट्रेंथ ज़्यादा ज़्यादा
प्रॉपर्टी ज्यादा होगी। Yes, right answer. और उसका ऑपोजिट सोच नहीं लेना है, जब डोनेटिंग आएगा तो स्टेबिलिटी इतनी कम होगी। तो यही पॉइंट यहाँ पे है, ये लिखना नहीं है, बस मगज में रखना है आपको, ठीक है।
कम हो जाएगी।
और दूसरी बात इसमें से एक और भी है, ऑर्थोपेरा स्टेबिलिटी, ये भी हम समझ लेंगे। हाँ बोलिए,
लेकिन सर वहाँ तो sir decrease in acidic strength लिखा है।
कहाँ पे
कहाँ पे?
वो
एनहांस लिखा है ना,
मैं पूरा समझा देता हूँ फिर पॉइंट ले लेते हैं। देखो, presence of electron withdrawing group such as a nitro group enhance the acidic strength of the phenol. यहाँ तो इनहांस लिखा है,
नहीं सर, नीचे लिखा है ना electron releasing group such as alkyl groups.
Releasing थोड़ा बोला मैंने, विड्रॉइंग बोला ना मैं। रिलीजिंग NO2 कौन सा ग्रुप है?
विड्रॉइंग है,
बस, तो मैं तो यहाँ विड्रॉइंग तो लिखा है भाई,
हाँ, वो उल्टा।
रिलीजिंग तो कम ही होगा ना, ये तो अभी आर वाला तो पढ़ा हमने,
रिलीजिंग तो हाँ।
हाँ
ये इसको कहेंगे ना ये रिलीजिंग है भाई, तो यहाँ पे तो कम होगा, वही तो समझा है मैंने, ठीक है ना।
हाँ हाँ,
ये कौन सा इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है, अल्काइल ग्रुप, तो वहां एसिडिक प्रॉपर्टी क्या होगी, कम होगी, तो वो तो हमने समझ लिया।
रिलीजिंग ग्रुप।
बोलो क्लियर?
हाँ
ठीक है, तो ये पॉइंट तो समझ में आ गया, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग वो तो ऊपर भी पढ़ा लिया हमने। अब इसके साथ साथ ऑर्थोपेरा का भी कुछ समझना है इसमें। यहां से चलो ये सीधा एग्जाम्पल से समझेंगे। देखो यहां एग्जाम्पल दिया है, इसके एग्जाम्पल से समझो आप। Orthonitrophenol, metanitrophenol, paranitrophenol and phenol. Phenol का पीके वैल्यू देखिए, अभी इतना पहले तो पता होना चाहिए कि pK value increase, acidic character decrease. याद रखना क्या बोल रहा हूं मैं, सुनना ध्यान से। क्या बोला मैंने? पीके, ये 11th का पार्ट है, पीके इंक्रीज एसिडिक कैरेक्टर, Acidic character decrease, पीके जितना बढ़ेगा इतना एसिडिक कैरेक्टर कम होगा।
डिक्रीज होगा,
उसका उल्टा सोचो, पीके जितना कम होगा, क्लियर?
एसिडिक कैरेक्टर ज़्यादा होगा।
ये 11th का पार्ट है, आपको पता ही है बेटा। तो यहां पे इन चार की पहले कंपैरिजन करो, ये चार की, तो सबसे कम पीके किसका है?
पी
सबसे
यस, ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल का।
पैरा
हाँ
और
क्लियर?
हाँ
ठीक है, तो इसकी सबसे ज्यादा क्या होगी? फिर इसके अलावा पैरा है, तो सबसे ज्यादा पैरा हुआ बेटा,
पैरा हाँ
पैरा होगा,
क्योंकि पैरा सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर होता है, रीजन ये है।
सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर होता है,
हाँ
तो सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर होने की वजह से, और NO2 भी है, इसकी वजह से सबसे इसका ज्यादा एसिडिक कैरेक्टर होगा।
एसिडिक कैरेक्टर होगा।
तो फर्स्ट ये आ गई, याद रखना है ऑर्डर में पूछते, ऑर्थो यहां पैरा सबसे, फिर सेकंड नंबर पर ऑर्थो, फिर मेटा, फिर फिनॉल आएगा।
हाँ मेटा
फिनॉल में न्यूट्रल है ना, डोनेटिंग है ना विड्रॉइंग है। इसका ऑपोजिट सोचिए, देखो यहां पे ऑर्थोक्रेसोल, अब ऑर्थोक्रेसोल में क्या है बताओ मुझे। ऑर्थोक्रेसोल कल ही आ गया स्ट्रक्चर, ऑर्थो पैरा वाला, याद है कि नहीं है?
हाँ
तो इसके अंदर ऐसा लिख सकते हैं, ये CH3 बेटा, तो CH3 कौन सा ग्रुप है बोलो? अरे CH3 कौन सा ग्रुप है?
नहीं
हाँ जी, यस, रिलीजिंग।
हाँ, रिलीजिंग
are का मतलब वही तो होता है, अल्काइल ग्रुप रिलीजिंग है।
हाँ
रिलीजिंग
तो रिलीजिंग आएगा तो क्या होगा? एसिडिक कैरेक्टर
एसिडिक डिक्रीज हो जाएगी,
डिक्रीज होगा।
डिक्रीज होगा। वेरी गुड। पीके इंक्रीज होगा, तो पीके क्या हुआ बोलो?
इंक्रीज होगा, इंक्रीज होगा,
वेरी गुड। तो यहां देखो बढ़ता गया और ऑलमोस्ट सेम सेम ही है, 10.2, 10.1, 10.2। मतलब इतना है कि फिनोल से तो कम ही है एसिडिक प्रॉपर्टी, क्योंकि इसके अंदर इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप आ गया।
ग्रुप ज़्यादा है।
बोलो क्लियर?
Yes sir.
तो ये ऑर्डर आपको याद रखना है, एग्जाम में सेट करना है हमें। और लास्ट में इथेनॉल सबसे कम, रीजन हमें पता ही है क्योंकि इसमें रेजोनेंस बनता ही नहीं है।
पीके की वजह से रेजोनेंस होता ही नहीं है,
ठीक है, तो पीके सबसे ज्यादा, एसिडिक प्रॉपर्टी सबसे कम हो गई।
कम।
बोलो क्लियर एकदम समझ में आ गया एकदम झक्कास?
Yes sir. Yes.
ठीक है, ओके। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट था, यहां से 3 मार्क्स का क्वेश्चन भी था, यहां तक जो मैंने बता दिया बेटा, वाई फिनॉल है वो more acidic character compare to alcohol. एक तो ये क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन हमारा बेटा यहां से टेबल में से एमसीक्यू, वो भी खास करके increasing order, decreasing order, like that, इस तरह के क्वेश्चन नीट, जेई, बोर्ड सब में आते हैं। ये पॉइंट ऐसा है सब में पूछते हैं। तो ये क्वेश्चन अभी आपको सॉल्व करना है। चलो फटाफट। Arrange following compound increasing order of acidic strength. Acidic strength की इंक्रीजिंग ऑर्डर बनानी है। क्या बनानी है?
Increasing order.
चलो फटाफट तो देखते हैं अपने। Propane 1 ol, 2,4 trinitrophenol, 3 nitrophenol, 3,5 dinitrophenol, 4 methyl phenol. चलो फटाफट देखते जाए। तो सबसे पहले इंक्रीजिंग ऑर्डर बनाना है, मतलब कम वाला पहले कौन होगा? फिनॉल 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 कट मारो, तो प्रोपेन 1 ऑल आएगा
हाँ
Propane
क्योंकि अल्कोहल है सबसे कम तो उसका होगा, तो पहले आएगा प्रोपेन 1 ऑल।
alcohol
चलो इसको मैं नंबर 1 लिखता हूं ऐसे ऑर्डर में। फिर अब देखो यहां पर 4 मिथाइल फिनॉल है, मिथाइल ध्यान से सुनना, नाइट्रो नाइट्रो नाइट्रो, तो इसके बाद कौन आएगा?
इसके बाद आएगा वो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप मतलब।
हाँ तो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग मतलब 4 मिथाइल हुआ तो ये सेकंड आएगा, वेरी गुड।
हाँ।
थर्ड नंबर पर तो 3 नाइट्रो आएगा, क्यों?
फिर
क्योंकि देखो यहां पे दो दो नाइट्रो है, दो दो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है,
फिनॉल
हाँ,
और यहां पे एक ही है, यहां पे 3 है, तो यहां पर ही आएगा थर्ड नंबर।
तीन है
हाँ कोई क्वेश्चन था?
सर फिनॉल आएगा ना, फिनॉल उधर डायरेक्ट अकेला फिनॉल भी तो है
कौन? तो सब में फिनोल है ना भाई, कहां पे फिनोल अकेला?
सर।
वो
3 5।
अच्छा ये, हाँ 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 सॉरी, तो ये जो है ना ये सेकंड आएगा, ये थर्ड आएगा, ये 4 हो जाएगा।
हाँ, थर्ड वो फोर्थ।
हाँ ये राइट, फिनोल भी है, मैंने ये डैश नहीं देखा, मुझे लगा इसका ही ये पार्ट है। ओके तो ये 4 हो गया, क्लियर।
वो डाई वाला और बस।
5 नंबर ये आएगा और ये 6 नंबर ये आएगा। बोलो क्लियर, समझ में आ गया पूरा कॉन्सेप्ट एकदम झक्कास?
यस।
ठीक है बेटा। तो ये हमारा जो है कैसे एसिडिक कैरेक्टर फाइंड करेंगे, इसके हमें क्वेश्चन माइंड में रखने हैं बेटा। ओके डन, ठीक है।